हेलो स्टूडेंट्स, बच्चे लास्ट ईयर मैंने एक वीडियो बनाई थी, चीता के ऊपर बेस्ड थी वो वीडियो, और मैंने उस वीडियो में बोला था कि अगर आप सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू से देखिएगा तो इसकी कोई इतनी इम्पोर्टेंस नहीं है, बट अगर आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हो और बायोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो आप लोग national park, wild life sanctuary पढ़ते हैं तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंस रखती है। ठीक, बीइंग ए बायोलॉजिकल स्टूडेंट और बीइंग ए कंपटीटर, अगर आप किसी एग्ज़ाम में कंपटीशन देने के लिए तैयारी कर रहे हैं। चीता की वीडियो क्यों इम्पोर्टेंट थी? वो इसीलिए क्योंकि इंडिया में चीता जो है वो एक्सटिंक्ट हो चुके थे, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ये इनिशिएटिव लिया हुआ था कि इंडिया में फिर से हम चीता लाएंगे और उनकी जो पॉपुलेशन को इंक्रीज़ किया जाएगा ताकि हमारी अपकमिंग जनरेशन उस चीता से रूबरू हो सके। उस वीडियो में मैंने बताया था कि नामीबिया से एट चीता लाए गए थे, ठीक है, जो कूनो नेशनल पार्क में छोड़े गए। अब उसके बाद बच्चे बारह चीते और लाए गए। कहाँ से लाए गए वो चीते और कहाँ रखे गए वो चीते? क्या पहले लाए हुए चीते जो थे वो सब मर गए या फिर उनमें से कुछ चीते ऐसे थे जिन्होंने अगली पॉपुलेशन प्रोड्यूस की? वो सब कुछ हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं चीता पार्ट सेकंड। तो बच्चे एट चीता जो है, जैसे मैंने पहले ही बताया, नामीबिया से लाए गए थे अंडर द प्रोजेक्ट चीता। इसके बाद ट्वेल्व मोर चीता जो थे वो इंपोर्ट किए गए किस कंट्री से? साउथ अफ्रीका से। देयरफॉर जो टोटल चीता हो गए जो इंपोर्ट किए गए, चाहे वो नामीबिया से चाहे वो साउथ अफ्रीका से, तो वो टोटल नंबर कितना हो गया? Eight plus twelve that is twenty. ये जो बारह चीते लाए हैं अभी साउथ अफ्रीका से, उसमें से सात मेल हैं और पांच जो है फीमेल हैं। तो the cheetah seven male and female from South Africa जो हैं वो रिलीज़ किए गए into quarantine enclosure at the park five month after the first batch. तो ये कहता है कि ये जो चीता लाए गए हैं इनको हमने क्वारंटाइन में रखा गया है, <clears throat> ठीक है। पाँच महीने बाद आए थे ये, जब पहला बैच आया था। पहला बैच मतलब जो नामीबिया से बैच आया था। अब क्वारंटाइन क्या होता है, मैंने पहले वीडियो में बताया था, फिर से बता देता हूँ। जब भी हम किसी और कॉन्टिनेंट से, किसी और देश से कोई चीज़ लाते हैं, चाहे ऑर्गेनिज्म है चाहे कोई भी, उसे क्वारंटाइन में रखा जाता है। इवन ह्यूमन बीइंग भी जब आते हैं, आपको पता होगा कोविड के दौरान, तो इनको सात दिन के लिए क्वारंटाइन में रखा जाता था कि अगर इनमें कोई इन्फेक्शन होगी, कोई बीमारी होगी, तो वो बाकियों में ना फैले, ठीक है, for the security of other living organism. ऐसे ही चीता को पहले क्वारंटाइन में रखा जाता है। जब ये इंश्योर हो जाता है कि इनको किसी भी तरीके की कोई इन्फेक्शन नहीं है, तो इनको वाइल्ड लाइफ में रिलीज़ किया जाता है।
अब with the arrival of second batch, ये जो साउथ अफ्रीका से आया था, टोटलिटी में चाहे वो नामीबिया है चाहे साउथ अफ्रीका है, दस मेल हो गए थे और दस ही फीमेल। ठीक है, तो अब आ, दोनों बैच को मिला के दस मेल चीता हो गए थे और दस फीमेल चीता। अब जो नामीबिया से लाया हुआ था, जिसका नाम रखा हुआ था सियाया, उसने चार बच्चों को जन्म दिया था मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क। और ये न्यूज़ काफ़ी इम्पॉर्टेंट थी because India में चीता के एक्सटिंक्ट होने के बाद पहली बार कोई चीता यहाँ पे पैदा हुए थे। ये जो बच्चे यहाँ पे पैदा हुए थे, we can not say it कि ये जो है नामीबिया से लाए हुए हैं, नो, ये इंडिया में पैदा हुए थे। सीधा डिफरेंस। अब ये जो चार बच्चे हैं, we can not से कि हमने इसको इम्पोर्ट किया है, आल्दो इनके पेरेंट्स तो इम्पोर्टेड हैं, बट ये इंडिया में पैदा हुए हैं, राइट। तो that's makes the difference कि हम ये नहीं कह सकते कि इंडिया में जो है अब टोटल ट्वेंटी फोर जो चीता हो चुके थे वो ट्वेंटी फोर के बाहर से लाए हुए हैं, नहीं, ट्वेंटी बाहर से लाए हुए हैं, फोर यहीं पे पैदा हुए हैं। तो अभी तक में क्या बात अंडरस्टैंड करने वाली थी कि हमने कौन सी दो कंट्रीज से चीता लाए हैं, नामीबिया से और दूसरी साउथ अफ्रीका से, जो कि जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी करते हैं उनके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, जो कि आपके इलेवेंथ के सिलेबस में भी ये है। तो कोई भी आपसे पूछ ले तो आपको भी पता होना चाहिए था कि इंडिया में चीता जो है वो ख़त्म हो चुके हैं, हमने बाहर से लाए हैं और किस कंट्री से लाए हैं, कितने चीता लाए हुए हैं, क्या इंडिया में कोई चीता पैदा हुए हैं, उन सब की इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ दी हुई है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं कि बच्चे जितने भी चीता हमने बाहर से लाए हैं तो वो सबके सब सर्वाइव नहीं कर सके। एज एंड रिसेंट देखा जाए तो ट्वेंटी सेवन को अ फीमेल चीता जिसका नाम साशा रखा गया था वो मर गई थी क्योंकि उसे किडनी की बीमारी हो गई थी। ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल, देखिए मार्च सत्ताईस के बाद सीधा अप्रैल ट्वेंटी थ्री, महीना भी नहीं हुआ अभी टोटल में, तो उदय जो साउथ अफ्रीका से चीता लाया हुआ था वो भी मर गया। और क्यों मर गया? क्योंकि कार्डियो पल्मोनरी जो है वो फेल्यूर हो गया था। कार्डियो मतलब हार्ट फेल्यूर, पल्मोनरी मतलब लंग्स, दोनों काम करना बंद कर गए थे। नौ मई को एक और डेथ हो गई थी जो कि थर्ड चीता है, और ये अफ्रीका वाला चीता था जिसकी डेथ हुई है, इसका नाम है दक्षा, जो कि इंडिया में लाया गया था। और इसकी डेथ का रीज़न क्या था कि चीता में बेसिकली क्या होता है कि at the time of reproduction जब पॉपुलेशन होती है उस टाइम पर ये बड़े एग्रेसिव हो जाते हैं। तो मेल जो है वो फीमेल को मारने की कोशिश करता है एग्रेशन में आके, तो इस फीमेल को इतनी ज़्यादा चोट आ गई थी कि अपनी चोट की वजह से ये मर गई थी। तो ओवरऑल अगर आप देखो तो क्या हुआ था कि एक नामीबिया का चीता जो है वो मर चुका है और दो साउथ अफ्रीका के चीता मर चुके हैं। तो ओवरऑल जो ट्वेंटी बाहर से एक्सपोर्ट किए हैं, उनमें से तीन जो है वो अभी तक मर गए हुए हैं। तो ये as on recent May nine twenty twenty three की बात है। तो बच्चे, मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था, अभी भी बता रहा हूँ। जब मैं वीडियो बनाता हूँ तो ये सिर्फ आपको अपडेट करने के लिए है। It doesn't mean कि अगर मैं वीडियो नहीं बनाऊँगा तो आप अपने आप को अपडेट नहीं कीजिए। तो जैसे भी आपको जानकारी मिलती है, being a biological student you should be aware about that. ऐसा नहीं है कि दस दिन के बाद या बीस दिन के बाद फिर से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चीते और लाती है तो आप सोचोगे कि हाँ सर ने हमें पढ़ाया था कि इतने चीते आए हैं तो बस इतने ही हैं, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ एक आ, मैंने ट्राई की थी कि आपको अपडेट करने के लिए कि आप जो है खुद की नॉलेज को कैसे इन्हांस कर सकते हैं। आपको डे टू डे लाइफ में अपने आप को इन्फॉर्म जो है वो अपनी इंफॉर्मेशन को अगर रियलिटी में बोला जाए तो वो अपडेट करना ज़रूरी है। तो देखिए ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखेंगे तो कितनी इंपॉर्टेंस रखते हैं कि कौन कौन से देश से हमने चीता मंगवाए हैं और कहाँ पर हमने चीता रखे हुए हैं, ठीक है, कौन नेशनल पार्क में रखे हुए हैं, कितने चीता आए हैं, मेल कितने हैं, फीमेल कितने हैं और अभी तक कितने मर चुके हैं। Thank you.